नमस्कार दोस्तों, सभी जानते हैं शुक्रवार का दिन धन धाने की देवी मा लक्ष्मी का है। खुद भी सफेद रंग से बनी हुई चीजने खाना अच्छा माना जाता है। इस नाते शुक्रवार को दूध, दही और उनसे बनी अन्य चीजों का सेवन करना फल्दाई साबित हो सकता है। अगर आप इस बात का ध्यान रखेंगे और सफेज चीजों का सेवन करेंगे तो निश्रत इधन संबंधी परिशानी दूर होगी। इसके अलावा आपको बता दे व्यक्ति को अपना पर्स कभी भी खाली नहीं रखना चाहिए। वास्तु शास्त्र के अनुसार खाली पर्स रखने से धन का नुकसान होता है और पैसों की आवक रुपती है। इसलिए हमेशा अपने पर्स में कुछ पैसे जरूर रखें। वास्तु शास्त्र के अनुसार धन हानी से बचने के लिए कभी भी फटी जेव वाले कपड़े नहीं पहनने चाहिए। ऐसे कपड़े पहनने से इंसान के पास जतने भी पैसे आएं पर टिकते नहीं हैं। तो वहीं आपको बता दें कमल गट्टे की माला को धरन करने से मा लक कमला को कमल का हर एक रंग प्रिये हैं। लेकिन इन्हें सरवाधिक प्रिये कमल का बीच अधार्थ कमल गट्टा है। लेकिन कमल गट्टे की माला पहनने के कुछ नियंभी हैं। जिनके बिना ये उतना फलदाई सावित नहीं होता। कमल गट्टे की माला धरन करने के लिए शुक्रिवार के दिन सुभासनान करने के बाद 108 बार ओम श्रीश्री महालक्षमय का जाब करें और फिर इस माला को धारण करें इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ ही अपनी राए कॉमेंट बॉक्स में शरूर बताएं धन्यवाद